हेलो डियर स्टूडेंट्स, क्या आपने भी Standard Maths ऑप्ट किया है लेकिन आप अभी तक समझ नहीं पा रहे कि हमें पढ़ना क्या है और कहाँ से? सो डोंट वरी, अगले कुछ मिनट्स में मैं आपको एक ऐसी strategy बताऊंगी जिसको सुनने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आप उस strategy को follow करके अपने फाइनल एग्जाम्स में 95% तक अचीव कर पाएंगे। सो चलो बिना किसी देरी के आज के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। सो हम बात करने वाले हैं Standard Maths की strategy की, कि मतलब हमें Standard Maths को कवर करना कैसे है। तो सबसे पहले बहुत से क्वेश्चंस आपके दिमाग में आ रहे होंगे कि what is Standard Maths, how Standard Maths different from basic maths, why to choose standard maths. तो ये जितने भी क्वेश्चंस हैं इन सब का आंसर मैंने अपनी एक वीडियो में दिया है जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पे मिल जाएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे क्योंकि मैंने यहाँ पे बहुत डिटेल में basic maths और standard maths के बारे में कंपैरिजन बताया है। तो एक बार उसको देख लो ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। नाउ हम बात करते हैं strategy की। ओके, सो जब भी हम strategy की बात करते हैं तो सबसे पहली चीज़ जो हमें देखनी चाहिए कि हमें पढ़ना क्या है, तो उसके लिए हमें रेफ़र करना होता है हमारा syllabus. नाउ syllabus कैसे देखा जाता है? Syllabus मतलब आपको पूरा ब्लूप्रिंट देखना है। ब्लूप्रिंट आपका CBSE रिलीज़ करती है जिसमें बताया जाता है कि आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो दिखेगा कैसे, उसमें कितनी सेक्शंस होगी, कौन-कौन सी सेक्शन कितने कितने मार्क्स की रहती है। देन आपकी जो एनसीईआरटी है उसमें जितने भी चैप्टर्स हैं उसको मेजरली डिवाइड किया जाता है कुछ यूनिट्स में, उन यूनिट्स की वेटेज कितनी रहती है, देन कौन-कौन से चैप्टर से किस किस टाइप के क्वेश्चन एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। ये जो हम जितना भी ब्रेक डाउन करते हैं इसको हम बोलते हैं ब्लूप्रिंट। तो इस सब पर मैंने एक अलग से वीडियो बनाई है डिटेल्ड ब्लूप्रिंट की, जिसमें मैंने बहुत डिटेल में डिस्कस किया है कि ब्लूप्रिंट आपका दिखता कैसे है। तो आप इस वीडियो को एक बार देख लो, लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा। एक बार आप ब्लूप्रिंट देख लेंगे पूरा तो आपको समझ आएगा कि आपको किस चैप्टर को कितना टाइम देना है, कौन सा ऐसा चैप्टर है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब जो ज़्यादा वेटेज वाला है तो उसको आपको छोड़ना नहीं है। छोड़ना तो आपको कोई भी चैप्टर नहीं है, लेकिन कुछ चैप्टर्स ऐसे हैं जिसकी वेटेज कम है तो उसमें आप थोड़ा टाइम कम देंगे। और जब आपको एक आइडिया लग जाएगा कि इस चैप्टर से मेरे पास शॉर्ट आंसर्स ही आ सकते हैं, लॉन्ग आंसर या केस बेस्ड स्टडी टाइप के क्वेश्चन नहीं पूछे जा सकते हैं, तो आपको थोड़ा और ब्रॉड पर्सपेक्टिव मिल जाएगा। सो इसी के साथ हमने syllabus की बात कर ली। नाउ हमें देखना है कि हमें पढ़ना कहाँ से है, मतलब ये कि हमारे रिसोर्सेज क्या-क्या रहेंगे, हमें कौन-कौन सी बुक्स को रेफ़र करना है। सो उसके लिए सबसे पहले जो आपकी बुक रहती है वो है आपकी एनसीईआरटी, जो आपकी टेक्स्ट बुक है। देन सेकेंड रिसोर्स आपका रहेगा रेफरेंस बुक। रेफरेंस बुक मतलब कोई भी एक एक्स्ट्रा बुक रख लो, चाहे वो आपकी आर डी शर्मा हो, चाहे आर एस अग्रवाल हो या एनसीईआरटी एग्जाम्पलर हो, कुछ भी जो आपको सूटेबल लगती है। देन आपको previous year question paper refer करने हैं एंड देन सैम्पल पेपर्स। ये आपके मेजरली फोर रिसोर्सेज रहते हैं जिसको आपको अपने पूरे सेशन में कंप्लीट करना है।
नाउ एक एक करके बात कर लेते हैं कि आपको किस रिसोर्स को किस तरह से देखना है, किस तरह से पढ़ना है। सो, सबसे पहले N C E R T. N C E R T आपकी दी मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक रहेगी, जो कि आपकी चैप्टर की फाउंडेशन बिल्ड करने में आपकी हेल्प करेगी। और आपके syllabus का 70 टू 75% तो सिर्फ एन सी ई आर टी ही कवर कर लेती है। मतलब आपके जो क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसमें 70 टू 75% तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एन सी ई आर टी से ही आते हैं। तो इसका मतलब एन सी ई आर टी इंपॉर्टेंट है। नाउ एन सी ई आर टी को कैसे पढ़ना है? सो, आपको चैप्टर की थियोरी पढ़नी है पहले तो, फिर आपके पास जो सॉल्व एग्जाम्पल्स होती उसको एनालाइज करना है कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया था और हमने किस मेथड से सॉल्व किया है। देन एग्जाम्पल्स को खुद अपने हाथों से सॉल्व भी करना है। एग्जाम्पल्स को सिर्फ रीड नहीं करना, एग्जाम्पल्स को सॉल्व भी करना है। देन आपने एक बार जब एग्जाम्पल सॉल्व कर ली, देन आप जाएंगे एक्सरसाइज क्वेश्चंस पर। एक्सरसाइज के क्वेश्चन सारे कंप्लीट करने हैं। ऐसे करते करते जब आपने अपना एन सी ई आर टी का एक चैप्टर कंप्लीट कर लिया, देन आप अपना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो होगा उसको देखेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आपने देखना है कि इस जो चैप्टर मैंने कवर कर लिया है उससे किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं लास्ट ईयर्स में, तो उसको आप एनालाइज करेंगे। अब उस क्वेश्चन पेपर में कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होंगे जो आपको एन सी ई आर टी में नहीं मिलेंगे, उनको मार्क कर दो अलग से। और कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपको एन सी ई आर टी वाले ही मिलेंगे सेम, तो जो एन सी ई आर टी वाले होंगे उनको आप एक बार सॉल्व कर लो, साथ के साथ आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। जो क्वेश्चन एन सी ई आर टी के नहीं हैं उनको आपने अलग से मार्क कर दिया। नाउ आपने देखनी है अपनी रेफरेंस बुक। रेफरेंस बुक का वो चैप्टर खोलो और वहाँ पर देखो कि क्या ये वाले जो क्वेश्चन हैं मेरी रेफरेंस बुक में हैं या नहीं हैं। रेफरेंस बुक में ज़रूर होंगे वो क्वेश्चंस, तो वो क्वेश्चंस अपनी रेफरेंस बुक में ढूंढो और फिर वहाँ पे भी एक मार्क कर दो। ऐसे करते करते आपको पता चल जाएगा कि एक चैप्टर से रेफरेंस बुक में कितने ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि प्रीवियस ईयर्स में आए गए हैं, और कुछ क्वेश्चंस तो रेफरेंस बुक में भी ऐसे ही होंगे जो एन सी ई आर टी वाले सेम होंगे। तो आपको बस उन्हीं क्वेश्चंस को डिफ्रेंशिएट करके एनालाइज करना है, क्योंकि देखो रेफरेंस बुक होती है बहुत वाइड, बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस होते हैं उसमें, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइजेज होती हैं, तो वो ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है कि आप अपनी रेफरेंस बुक का एक एक क्वेश्चन सॉल्व करो। सो आपको यहाँ पे करना है अपना स्मार्ट वर्क। तो कभी भी ऐसा मत समझना कि मैंने रेफरेंस बुक अगर सॉल्व करनी है तो टारगेट बना लो कि मुझे अपनी रेफरेंस बुक का ये चैप्टर पूरा करना है, पूरा मतलब एक एक क्वेश्चन नहीं, पूरा करना है एन सी ई आर टी से, लेकिन रेफरेंस बुक से कैसे करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को एनालाइज करके। जो क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुए हैं उनको आपने मार्क करना है और उनको आपने सॉल्व करना है। जो क्वेश्चंस एन सी ई आर टी वाले ही टाइप के हैं उनको आपने सॉल्व करना है ताकि आपकी एन सी ई आर टी वाले टाइप के जो क्वेश्चंस थे उनकी प्रैक्टिस भी होती जाए साथ साथ। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताऊं, पॉलिनोमियल चैप्टर जो सेकंड चैप्टर आपका, उसमें एन सी ई आर टी में अल्फ़ा बीटा टाइप के क्वेश्चंस नहीं हैं, लेकिन आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को अगर आप एनालाइज करोगे तो अल्फ़ा बीटा से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं और वो क्वेश्चंस आपको कहाँ मिलेंगे? रेफरेंस बुक में मिलेंगे। तो आपने जब एक बार एन सी ई आर टी कर ली, आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर खोला, तो आपने देखा कि अल्फ़ा बीटा टाइप्स के जो क्वेश्चंस हैं वो आपके एन सी ई आर टी में तो नहीं है, तो वो कहाँ मिलेंगे? रेफरेंस बुक में मिलेंगे। तो रेफरेंस बुक एक बार आपने खोली, उसमें देखा कि आपको ये क्वेश्चंस मिल रहे हैं, तो वहाँ पे वो क्वेश्चंस हैं, उनको मार्क कर लिया और उसी तरह के क्वेश्चंस आपने सॉल्व करने हैं। ओके, सो आई होप आपको ये पॉइंट अच्छे से समझ आए कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। तो इस तरह से आपको अपने रेफरेंस बुक को अपने साथ लेकर चलना है। और प्रीवियस ईयर का यूज़ मैंने आपको बता दिया। प्रीवियस ईयर यहाँ पे दो तरह से काम करेगा। पहला ये कि आपको एनालाइज करने में हेल्प करेगा कि कौन से क्वेश्चंस आपके एन सी ई आर टी टाइप के ही आए गए हैं, कौन से ऐसे क्वेश्चन हैं जिसके लिए आपको रेफरेंस बुक को रेफर करना पड़ रहा है। जब आपने एक बार रेफरेंस बुक से क्वेश्चंस कर लिए, एन सी ई आर टी से क्वेश्चंस कर लिए, तो उनकी प्रैक्टिस के लिए आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो आपके पी वाई क्यूज़ हैं उनको सॉल्व कर सकते हैं। तो ये एक तरीका होता है पढ़ने का, क्योंकि आपके पास टाइम कम रहता है, आपका syllabus बहुत ज़्यादा है और स्टैंडर्ड में क्योंकि डिफ़िकल्टी लेवल भी थोड़ा हाई रहता है, तो आपको यहाँ पे स्मार्ट वर्क करना है। ठीक है, तो ऐसे करके आपको अपने सारे चैप्टर्स कवर करने हैं, रेफरेंस बुक साथ में रखनी है और प्रीवियस ईयर आपने एनालाइज के लिए रखना है। और बाद में CBSE रिलीज़ करती है अपने सैम्पल पेपर्स, तो आपको जब सैम्पल पेपर्स मिल जाएंगे, वो सैम्पल पेपर होंगे आपके टेस्ट पेपर की तरह, उनको अपने एज इट इज़ ही पूरा टाइम थ्री आवर्स एलोकेट करके सॉल्व करना है। जैसे आप एग्ज़ाम में एक्चुअल पेपर देने जाएंगे, थ्री आवर्स का टाइम होगा आपको, उसी तरह से उसी एटमॉस्फेयर में उस पेपर को सॉल्व करना है। ठीक है, सो ये तो मैंने आपको बता दिया कि एक एक चैप्टर को आपने कवर करना कैसे है। जब आपने एक बार सारा syllabus कंप्लीट कर लिया, अब आपको रिवीजन करनी है, उस टाइम पे आपको कैसे पढ़ना है। सबसे पहले अपने ईजी चैप्टर्स जो हैं उनको ख़त्म कर दो, बाद में आप अपने हार्ड चैप्टर्स जो है, टफ चैप्टर्स हैं उन पे जाइए। ऐसा इसीलिए क्योंकि जैसे सपोज़ करिए आपके syllabus में है टेन चैप्टर्स, ठीक है, उसमें से फोर टू फाइव चैप्टर्स जो आपके ईजी हैं। अब आप अगर एक बार ईजी चैप्टर्स को कवर कर लेंगे, ईजी चैप्टर्स में आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी, ज़्यादा टफ नहीं होते वो, और टाइम भी कम लगता है। तो जब आप एक बार वो कम दिनों में ख़त्म कर लेंगे तो आपको माइंड में रहेगा कि मैंने फाइव चैप्टर्स तो कवर कर लिए, अब मेरे पास सिर्फ फाइव ही चैप्टर्स रह गए हैं जो मुझे कवर करने हैं। तो आपके बैक ऑफ द माइंड ये चीज़ रहेगी कि मैंने अपना हाफ पोर्शन जो है कंप्लीट कर लिया है। तो जितने नंबर ऑफ़ चैप्टर्स आपने ज़्यादा कवर कर लिए होंगे उतना आपका बर्डन भी कम हो जाएगा और उतना आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा। इसलिए ईजी चैप्टर्स पहले ही ख़त्म कर लो, फिर आप अपने हार्ड चैप्टर्स पे जाइए। वहीं अगर आप पहले हार्ड चैप्टर कवर करेंगे तो कभी हो सकता है कि हार्ड चैप्टर इतना आपको मुश्किल लगे कि आप एक ही चैप्टर में बहुत दिन दे दो, और उससे क्या होगा, आपका दिन जाएंगे ज़्यादा, आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट होगा, चैप्टर आपका एक भी कवर नहीं हुआ होगा। तो लास्ट डेज में क्या होगा, आपके पास नंबर ऑफ़ चैप्टर्स बहुत रहेंगे, बैकलॉग बहुत रहेगा और आपका syllabus कुछ भी नहीं हुआ होगा। ठीक है, इसलिए ईजी चैप्टर्स पहले करने हैं, हार्ड चैप्टर बाद में करने हैं, और इसके रिलेटेड एक अपना टाइम टेबल भी बना के रखना है। तो मैंने आपको बता दिया कि आपको पढ़ना कैसे है।
नाउ हमें वर्क करना है अपने वीक पॉइंट्स पर ताकि हमारा maths स्ट्रॉन्ग हो जाए। तो वीक पॉइंट किस तरह के रहते हैं? कुछ बच्चे करते हैं सिली मिस्टेक्स बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस में, वहाँ पे उनकी कैलकुलेशन की मिस्टेक बहुत रहती है, साइंस की गलती कर लेते हैं। तो ये जो सिली मिस्टेक्स हैं, ये वाला जो वीक पॉइंट है आपको ये ठीक करना है। ये ठीक कैसे होगा? जब आप अपने क्वेश्चंस को खुद चेक करेंगे। क्वेश्चन जब आपने सॉल्व कर लिया उसके बाद उसको चेक करना है, सिर्फ आंसर नहीं चेक करना कि आपने आंसर सॉल्व कर लिया या नहीं किया। स्टेप बाय स्टेप एक एक स्टेप को चेक करना है और जहाँ पर कोई मिस्टेक है उसको मार्क करना है। जब आप एक बार अपनी गलती निकालेंगे, खुद एक बार मार्क करेंगे, तो आपको वो चीज़ याद रहेगी कि मैंने यहाँ इस तरह की गलती की थी, मैं इस तरह की सिली मिस्टेक करता हूँ, तो आप नेक्स्ट टाइम वो गलती नहीं करेंगे। ठीक है, तो सिली मिस्टेक्स पे आपने वर्क करना है अपना। देन आता है आपका टाइम मैनेजमेंट। आपको क्वेश्चन सॉल्व करना आता है, आपको मेथड पता है कैसे करना है, लेकिन क्योंकि आपकी कैलकुलेशन स्ट्रॉन्ग नहीं है या आपकी प्रैक्टिस बहुत कम थी, इसलिए आप उस क्वेश्चन को बहुत टाइम ले रहे हैं। तो टाइम लेने से क्या होगा, आप क्वेश्चन टाइम पे कंप्लीट नहीं कर पाएंगे तो और आपका पूरा का पूरा एग्जाम जो है ख़राब जाएगा। इसलिए घर पे ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है कि आप कम टाइम में क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व कर पाएँ। तो वो टाइम मैनेजमेंट का वीक पॉइंट जो आपका है उस पर भी वर्क करना है आपको। देन कभी आपके साथ ऐसा भी होता है कि क्वेश्चन आपको गिवन है, आपको डाटा गिवन है, लेकिन आपको यहाँ पे पता नहीं चल रहा कि फॉर्मूला कौन सा यूज़ करें। सो उस केस में मैं सजेस्ट करूँगी कि जब भी आपको कोई न्यूमेरिकल मिल रहा है, उस न्यूमेरिकल में जो आपको गिवन है सबसे पहले वो लिखो। क्वेश्चन में जो जो गिवन है उसको लिखना है, फिर आपको क्या फाइंड करना है या क्या प्रूफ करना है वो चीज़ आपको लिखनी है। जब आप इतनी चीज़ लिख लेंगे उसके बाद आपने सोचना है कि मैंने इस चैप्टर में कौन कौन से ऐसे फॉर्मूले पढ़े थे जिसमें कि ये सब चीज़ें अप्लाई करती कर रही हैं। उन फॉर्मूलाज को रिकॉल करो। जब आप इस तरह से रिकॉल करोगे तो आपको याद आ जाएगा आपने कौन सा फॉर्मूला इसमें अप्लाई करना है। ठीक है, तो इसीलिए गिवन लिखना बहुत ज़रूरी है। सो अपने वीक पॉइंट्स पे वर्क करिए और प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा रखिए, क्योंकि एट द एंड प्रैक्टिस ही इम्पॉर्टेंट है maths में कॉन्फिडेंस बूस्ट करने के लिए। नाउ लास्ट में एक bonus point. Bonus point is कि आपको हर चैप्टर के लिए फॉर्मूला शीट बनानी चाहिए। फॉर्मूला शीट क्या होती है कि आपने शॉर्ट में लिखा कि आपने इस चैप्टर में कौन-कौन से फॉर्मूलेस पढ़े हैं, फॉर्मूलाज के साथ उसके रिलेटेड एक एग्जाम्पल ज़रूर लिखनी है। जैसे आपने कोई एक फॉर्मूला पढ़ा, ठीक है, उससे रिलेटेड एक एग्जाम्पल जहाँ पे ये फॉर्मूला आपका अप्लाई कर रहा है। देन आपने नेक्स्ट फॉर्मूला लिखा, उससे रिलेटेड एक एग्जाम्पल लिखनी है। इस तरह से आपने एक फॉर्मूला शीट बनानी है अपनी, जिसको कि आप एग्ज़ाम से पहले एक बार रिवाइज़ करेंगे तो आपको याद रह जाएगा कि हमारे पास क्या-क्या फॉर्मूलेस थे और इससे रिलेटेड क्या-क्या एग्जाम्पल्स हमने पढ़ी हैं। और उस फॉर्मूला शीट में आप कुछ स्पेशल टाइप्स ऑफ एग्जाम्पल्स भी लिख सकते हैं।
जैसे पॉलिनोमियल्स की मैंने बात की थी कि अल्फ़ा बीटा टाइप्स के जो क्वेश्चन आते हैं वो वो आप अलग से नोट कर सकते हैं वो अपनी फार्मूला शीट में। या ट्रिग्नोमेट्री में कुछ क्वेश्चंस आपके प्रूफ वाले जिसमें आपको स्पेशल तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना है, तो आप वो छोटा सा हिंट लिख सकते हैं कि अगर इस तरह के क्वेश्चन आएगा तो मुझे ये वाली अप्रोच रखनी है। तो ये आपके एक शॉर्ट नोट्स टाइप बन जाएंगे जिसमें कि आपके सारे फॉर्मूलाज भी लिखे गए होंगे, सारी एग्जाम्पल्स भी दी, दी होगी, कौन से स्पेशल टाइप के क्वेश्चन है वो भी आपको पता चल जाएगा, और आपने कौन से क्वेश्चन को किस तरह की अप्रोच देनी है वो भी आपने लिखा होगा। तो आपके ये एग्जाम टाइम में बहुत हेल्पफुल रहेंगे रिवीजन के लिए, ठीक है। सो आई होप आपको ये strategy मेरी पूरी समझ आई है, अच्छे से समझ आए कि आपको कौन सी रिसोर्स को किस तरह से यूटिलाइज़ करना है, क्वेश्चंस की अप्रोच कैसी रहनी चाहिए, syllabus आपको कैसे देखना है, सब कुछ मैंने आपको बता दिया। नाउ इस strategy पे वर्क करिए और अपने फाइनल एग्जाम्स में 95% अबव तक स्कोर करिए। So all the very best. और अपने maths के जर्नी को ईजी बनाने के लिए मेरे साथ जुड़िए, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, जहाँ पर आपको maths रिलेटेड सारी हेल्प मिलेगी। और मेरे जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं वहाँ पे भी ज्वाइन करिए, ताकि कोई भी रिसोर्स, कोई भी पीडीएफ आपसे छूटे ना, और आप मेरे हैंड रिटन नोट्स या सभी रिसोर्सेज का बेनिफिट ज़्यादा से ज़्यादा ले सकें। So if you find this video useful, do subscribe my channel and share with your all friends. So stay tuned, all the very best, take care, bye bye, thank you so much.